Hello students, I welcome all of you in KENE'S EDUCARE. Today we are learning parallel lines and transversals of 8 mathematics. Okay, this is lecture number 1. तो आइए शुरुआत करते हैं। तो students, parallel lines and transversal, इसमें पैरेलल लाइंस होता क्या है? We already know parallel lines किसे कहते हैं, बट जस्ट हम यहाँ पर इसे रिकॉल कर देते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने यहाँ पर देखिए ये मेरी लाइन है 1, तो इसे हम कहते हैं L line and this is my N line. Okay, L and N line. Okay, so अगर ये दोनों लाइन का जो डिस्टेंस है, फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पर एक पॉइंट ले लिया, यहाँ से 90 डिग्री मतलब ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया यहाँ पर उस लाइन के ऊपर, ये जो डिस्टेंस है मतलब अगर मैंने यहाँ पर ए बी कहा, ये सेगमेंट ए बी, एंड यहाँ पर कहीं पे भी एक पॉइंट ले लिया, वहाँ पर भी मैंने यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, इसे कहा मैंने सी एंड डी, तो segment A B equal to segment, ये क्या है, ये सेगमेंट है। ओके, सी डी क्या है, सेगमेंट है, ए बी क्या है, सेगमेंट है। Okay, segment A B is equal to segment C D. Okay, segment A B ये इक्वल है to the segment C D. Okay, तो ये जो लाइन है L and N, these are the parallel lines, इसे हम कहेंगे पैरेलल लाइन, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए लाइन एल है और लाइन, अभी हम इसे नेम देते हैं M. Okay, this is line L and this is M. Okay, so यहाँ पर देखिए थ्योरी इसका, इसकी डेफिनेशन देखिए क्या होती है, the lines in the same plane. Okay, lines ये जो है सेम प्लेन पे होनी चाहिए, मतलब अगर मैंने यहाँ पर देखिए ये मेरा वर्टिकल प्लेन है, ये मेरा हॉरिजॉन्टल प्लेन है, आपने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दी हॉरिजॉन्टल प्लेन पे और एक लाइन ड्रॉ कर दी वर्टिकल प्लेन पे, तो ये दो लाइन पैरेलल तो नहीं होगी। तो आपको क्या करना है, ये दोनों भी लाइन एक प्लेन के ऊपर ड्रॉ करनी है। अगर मैंने यहाँ पर ये प्लेन ड्रॉ किया तो ये दोनों लाइन आपको एक ही प्लेन पे ड्रॉ करनी है। एंड एक और एक बात यहाँ पर, which do not intersect, okay, which do not intersect each other are called parallel lines. ये दोनों भी दूजे को इंटरसेक्ट नहीं करते, इंटरसेक्ट मतलब यहाँ पर क्रॉस नहीं होती, ठीक है। आई बात समझ में, ये दोनों भी लाइन, इफ आई लाइन किसे कहेंगे, ये दोनों भी जो लाइन लेंथ है यहाँ पर बढ़ती ही चली जाएगी, ठीक है। ये आगे यहाँ पर, ये आगे यहाँ पर और ये आगे, आगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये दोनों भी line not intersect to each other होनी चाहिए, दोनों भी इंटरसेक्ट नहीं होनी चाहिए ईच अदर के लिए, ठीक है। मतलब इनका जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का भी और यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ये कांस्टेंट ही रहने वाला है, कांस्टेंट ही रहेगा, तभी तो हम इस दोनों लाइन को कहेंगे पैरेलल लाइन। सही बात समझ में? तो ये लाइन एल है, ये लाइन एम है, ठीक है। So line L and line M are parallel lines, इसे हम लिखते हैं line L, okay, small L parallel to, अभी पैरेलल का सिंबल क्या है यहाँ पर, टू लाइंस हमें दिखानी है, ठीक है, ऐसे ये दोनों इक्वल लाइन मतलब ये पैरेलल हो जाएगी ना, ठीक है। तो पैरेलल का हम सिंबल दिखाएँगे इसे, टू स्ट्रेट लाइन हमें ड्रॉ करनी है लाइन एम, ओके। तो लिखेंगे लाइन L parallel to line M. Okay, आई बात समझ में कैसे डिनोट करना है, इसके कैसे शो करना है। तो ये लाइन एल है, ये पैरेलल है लाइन एम को, ठीक है। आई बात समझ में, इसे हम यहाँ पर इसे शो करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट देख, देखते हैं। देखिए नेक्स्ट पार्ट है ट्रांसवर्सल। ओके, ट्रांसवर्सल। अभी देखिए यहाँ पर if a line intersect given two lines in two distinct points then that line is called transversal of those two lines. अभी तो अभी देखिए यहाँ पर इन द एडजॉइनिंग फिगर, कौन सी फिगर देखिए यहाँ पर एक लाइन मैंने ड्रॉ की है और एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर दी और इनके यहाँ पर एक, एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। In the adjoining figure line L intersect line M and N. देखिए ये मेरी एम लाइन है, ये मेरी एन लाइन है और ये मेरे लाइन एल है, ठीक है। सो ये इस फिगर में M and N these are the two lines and line L, ये जो लाइन एल है ये क्या हो रही है, इंटरसेक्ट हो रही है, मतलब ये बीच में से इसको कट करिए। देखिए यहाँ पर इस पॉइंट पे, इस लाइन को इस पॉइंट पे एंड इस लाइन को इस पॉइंट पे, ठीक है। इन टू डिस्टिंक्ट पॉइंट, ये दो डिस्टिंक्ट पॉइंट मतलब डिफरेंट पॉइंट्स पे line L is transversal of line M and line N. तो उसे यहाँ पर जो लाइन एल है इसे हम कहेंगे transversal of this line M and this line N. Okay, आई बात समझ में, फिर से मैं यहाँ पर रिकॉल कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर कोई भी टू लाइंस है, ओके, लाइन ये वाली और ये वाली, ठीक है। तो पहले हम क्या देखा था, यहाँ पर इंटरसेक्ट नहीं होनी चाहिए, उ-, उसे हम यहाँ पर पैरेलल लाइन कहते हैं। अभी ट्रांसवर्सल होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी टू लाइंस है, ओके, ये टू लाइंस है, यहाँ पर एक लाइन उसको कट कर रही है, ठीक है, बीच में से आ रही है। इस लाइन को यहाँ पर टू डिस्टिंक्ट पॉइंट पे, मतलब टू डिफरेंट पॉइंट पे इंटरसेक्ट होती है। तो अगर इसे हम नेम दे एल, इसे कहे हम यहाँ पर एम, इसे कहे एन, तो ये जो एल लाइन है उसे हम कहेंगे transversal of line M and line N. आई बात समझ में, L is transversal of M and N. Okay, तो यहाँ पर देखिए इसके डेफिनेशन फिर से हम यहाँ पर रीड कर देते हैं। इफ अ लाइन इंटरसेक्ट, ये जो लाइन है इंटरसेक्ट करती है गिवन टू लाइंस, ये दो लाइन को कोई भी को, कोई कैसे भी लाइन हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। So given two lines in two distinct point then that line, मतलब ये लाइन को हम कहेंगे transversal of those other two lines, मतलब इस दो लाइन की ये हो जाएगी ट्रांसवर्सल। ओके, आई बात समझ में। तो ट्रांसवर्सल क्या होता है, तो यहाँ पर पैरेलल ये जो गिवन लाइन है कैसी भी हो सकती है, पैरेलल भी हो सकती है, नॉट पैरेलल भी हो सकती है, कैसी भी, मतलब फॉर एग्जांपल ये ऐसी टू लाइन्स है, ठीक है, और यहाँ पर ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये इंटरसेक्ट हो रही है ये लाइन, तो इसे हम करें यहाँ पर एस कहे और ये पी क्यू, तो S is transversal of P Q. और एक एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है। These are the two lines, ये लाइन है, ओके, ये यहाँ पर पैरेलल ऐसे एज्यूम कर लेते हैं, इसे एम कहेंगे, इसे एन कहेंगे, और यहाँ पर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है, इसे हम कहते हैं पी। तो line P, line P is क्या है यहाँ पर, ये line P is transversal, is transversal, okay, transversal of line, कौन सी line, M and N, M and N. आई बात समझ में, line M and line N, okay. So ये जो पी लाइन है, देखिए यहाँ पर ये दोनों लाइन कैसे वर्टिकल भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, कैसी भी हो सकती है, बट ये जो लाइन इंटरसेक्ट करती है, कोई भी लाइन यहाँ पर इन दोनों को, किसी भी दो लाइन को यहाँ पर इंटरसेक्ट करती हो तो उसे हम ट्रांसवर्सल कहते हैं, ठीक है। आई बात समझ में? तो हम नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एंगल्स मेड बाय ट्रांसवर्सल। ये जो हमने ट्रांसवर्सल देखी, तो ये जो ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट होती है तो यहाँ पर सम एंगल्स ये बनाती है। तो ये कौन-कौन से एंगल बनाती है, देखिए यहाँ पर ये लाइन पी क्यू है, ऑलरेडी हमने देखा था पहले, यहाँ पर देखिए ये टू लाइंस देखे थे, यहाँ पर ये पी क्यू, अभी पहले हमने यहाँ पर इसे एम कहा था, अभी इसे नेम देंगे पी क्यू, बिकॉज देखिए ये पी क्यू क्या है, ये सेगमेंट है, बट अगर हम यहाँ पी से एक रे यहाँ पर ऐड कर दे और क्यू को यहाँ पर ऐड कर दे तो ये बन जाती है लाइन। तो इसे हम क्या करेंगे, लाइन पी क्यू, ओके, और इसे क्या कहेंगे, लाइन आर एस, ओके। आई बात समझ में, line P Q and line R S. अभी देखिए इन दोनों लाइन को line A T, line A T ये क्या हो रही है, इंटरसेक्ट हो रही है on point M and N, इस दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रही है। Therefore line A T is transversal, okay, transversal of line, कौन कौन सी line, line P Q and line R S, okay. आई बात समझ में? तो अभी हम यहाँ पर देखिए एंगल ये जो बनाती है ये हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये एक एंगल यहाँ पर बन गया, ओके, ये एक एंगल बन गया, देन ये सेकेंड एंगल बन गया यहाँ पर, देन यहाँ पर ये थर्ड एंगल बन गया, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स, ये सेवन एंड एट। देखिए यहाँ पर टोटल कितने एंगल बन गए, yes total there are eight angle. मतलब हमें क्या यहाँ पर पता चलता है, if there are the two lines and there are the one transversal, अगर यहाँ पर टू लाइन को एक ट्रांसवर्सल होती है तो यहाँ पर कितने एंगल बनते हैं टोटल, तो यहाँ पर कितने एंगल आते हैं टोटल एट एंगल्स यहाँ पर बन जाते हैं। देख-, देखिए, so hence there are eight angles in all, यहाँ पर कितने होते हैं एंगल्स, एट। आई बात समझ में? And each of these angles has one arm on the transversal and other is on the given lines, okay. तो ये जो देखिए ट्रांसवर्सल, मतलब ये जो ट्रांसवर्सल इसका ये एंगल, यहाँ पर ये एक एंगल, ये वाला एंगल, ओके, ये सेकेंड लाइन का ये वाला, ये वाला, ये फोर एंगल्स, और सेकेंड लाइन के ऊपर ट्रांसवर्स का ये कॉमन, ये दो एंगल, ये फोर, मतलब ये फोर एंड प्लस ये four, there are the total eight angles यहाँ पर बन गए, ठीक है। अभी इस लाइन, ये जो एंगल यहाँ पर बन गए तो इसे हम यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, एंगल्स के कौन से यहाँ पर टाइप्स बनते हैं। तो आइए फर्स्ट हम देखेंगे, फर्स्ट है corresponding angles. Okay, corresponding angle किसे कहेंगे? यहाँ पर तो टोटल एट एंगल्स है, इनमें से करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से है? तो यहाँ पर देखिए एंगल ए एम पी ये करस्पॉन्डिंग होता है एंगल एम एन आर, मतलब ये वाला और ये वाला एंगल, इसे हम कहते हैं करस्पॉन्डिंग। तो यहाँ पर देखिए इसकी डेफिनेशन क्या कहती है, if the arms on the transversal of a pair of angles are in the same direction. देखिए यहाँ पर इसके जो आर्म है, फॉर एग्जांपल इसके आर्म कौन सी, देखिए आर्म्स ऑफ अ ट्रांसवर्सल, मतलब ये ट्रांसवर्सली इसकी आर्म्स ये वाली, okay, are in the same direction. कौन से यहाँ पर देखिए कौन से एक एंगल से यहाँ पर सेम डायरेक्शन पे है, यहाँ पर इसी एंगल से, मतलब ये देखिए यहाँ पर इसकी डायरेक्शन इसी डायरेक्शन पे है, okay. Arms of a transversal of a pairs of angles are in the same direction and the other arms are on the same side, मतलब एक ही साइड पे, ओके, इसके एक ही साइड पे, या तो अगर हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड ले तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड ले तो राइट हैंड साइड पे, ठीक है। तो इसके आर्म एक साइड पे होने चाहिए, एक ही साइड पे होने चाहिए, ओके, एक डायरेक्शन पे होने चाहिए। Then it is called pair of corresponding angles. Okay, आई बात समझ में? तो यहाँ पर देखिए करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा बन गया यहाँ पर, ये और ये यहाँ पर बन गए, मतलब एंगल ए एम पी ये एंगल करस्पॉन्डिंग है कौन से एंगल के लिए, एम एन आर, ये जो एंगल ये दोनों यहाँ पर करस्पॉन्डिंग बन गए। देखिए यहाँ पर एक ही पेयर है करस्पॉन्डिंग की, नहीं यहाँ पर बहुत सारे हैं। यहाँ पर देखिए एंगल ए एम क्यू ये वाला एंगल करस्पॉन्डिंग किससे है, यहाँ पर एंगल एम टी एस, इससे ये करस्पॉन्डिंग है, ठीक है। और यहाँ पर है देखिए यहाँ पर ये तो यहाँ पर ये फोर, यहाँ पर टू पेयर तो यहाँ पर बन गए, बट आर एन टी ये भी तो है ना, यहाँ पर आर एन टी देखिए इसकी डायरेक्शन कहाँ जा रही है, नीचे जा रही है। और किसके एंगल के हम देखिए ट्रांसवर्स के लिए यहाँ पर नीचे जा रही है, मतलब ये वाला एंगल, ओके, इसके भी नीचे जा रही है, और ये दोनों भी एक साइड पे है, तो ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल, मतलब P M N and R N T, these are also corresponding angles, okay. और यहाँ पर दो कौन है पेयर, देखिए, yes correct, these are also Q M N, मतलब ये वाला angle and angle S N T, ये वाला angle, these are also corresponding angle. तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, ठीक है, कौन कौन से करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए टोटल कितने पेयर्स यहाँ पर बनते हैं, यहाँ पर फोर पेयर्स बनते हैं। फर्स्ट पेयर हम लिखेंगे ये वाली एंगल ए एम पी। कैसे लिखते हैं यहाँ पर एंगल, एंगल का सिंबल यहाँ पर ऐसे होगा ए एम पी एंड तो यहाँ पर देखिए एंगल ए एम पी को कौन सी करस्पॉन्डिंग है, यस ये इसको ये वाला एंगल करस्पॉन्डिंग है M N R. O okay, so M N R आई बात समझ में। तो ये हमारी फर्स्ट पेयर यहाँ पर बन गई। सेकेंड पेयर देखिए, सेकेंड पेयर कौन सी, अभी इसी ट्रांसवर्सल हम यहाँ पर इस साइड पे, अभी मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे ले, ले लिया था, अभी राइट हैंड साइड पे लिखते हैं, ठीक है। तो राइट हैंड साइड पे देखिए कौन सा angle A M Q, angle A M Q and angle कौन सा एंगल एम एन एस, ये वाला, ठीक है, ये दोनों भी करस्पॉन्डिंग है। तो यहाँ पर आ जाएगा एम एन एस, ओके। तो ये हमारी सेकेंड पेयर यहाँ पर बन गई। अभी थर्ड पेयर लिखते हैं, ठीक है। तो ये ऊपर के तो हो गए, अभी नीचे वाले, ठीक है। सो फर्स्ट हम लेफ्ट हैंड साइड से ही चले जाते, ठीक है, आते हैं। तो यहाँ पर देखिए एंगल आर एन टी, ये वाला एंगल किससे करस्पॉन्डिंग है, एंगल पी एम एन से, इससे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे एंगल आर एन टी लिख सकते हैं, तो टी एन आर भी आप लिख सकते हैं, कोई बात नहीं यहाँ पर, ठीक है। सो हम यहाँ पर लिखेंगे R N T and angle P M N, आई बात समझ में। एंड फोर्थ, यहाँ पर फोर्थ पेयर है, उसे हम लिखेंगे, देखिए कौन सी, Q M N and S N T. यहाँ पर लिखते हैं, देखिए पहले हम क्या लिखते हैं, एस एन टी लिखेंगे, ठीक है। So angle S N T and angle Q M N, okay, these are the four pairs of corresponding angle in this diagram. ये जो डायग्राम है यहाँ पर, अभी आपको क्या पता चला, देखिए यहाँ पर अगर यहाँ पर टू लाइंस होती है और इनकी एक ट्रांसवर्स होती है, तो यहाँ पर how many there are the total pairs of corresponding angles, there are the four pairs of corresponding angles. आई बात समझ में। तो अभी हम यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे इंटीरियर एंगल्स। अभी करस्पॉन्डिंग देखें तो यहाँ पर हम देखते हैं इंटीरियर एंगल्स। इंटीरियर एंगल्स कहाँ क्या होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इंटीरियर एंगल की डेफिनेशन फर्स्ट क्या कहती है हम देखेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसकी इंटीरियर एंगल की डेफिनेशन क्या कहती है, a pair of angles which are on the same side of the transversal and the inside the given lines is called a pair of interior angle. मतलब pair of angles which are on the same side, मतलब एक ही साइड पे, या तो हम लेफ्ट हैंड साइड पे ट्रांसफर की लेफ्ट हैंड साइड पे, या तो इसके राइट हैंड साइड पे, ठीक है। तो फर्स्ट हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, ठीक है, same side, okay, and inside the given lines, मतलब ये जो लाइन है इसके और इसके अंदर में, देखिए इसके और इसके अंदर में जो भी एंगल बनता है उसे हम कहते हैं इंटीरियर एंगल्स। आई बात समझ में। देखिए कौन कौन सी यहाँ पर पेयर है इंटीरियर एंगल की, तो ये पी एम एन ये वाला angle and M N R ये वाला एंगल, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं पहली पेयर यहाँ पर बन गई angle P M N and Angle M N R this is the interior angle की एक पेयर यहाँ पर हो गई, ठीक है। सो सेकेंड देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगी, पहले हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड लिया था, अभी हम यहाँ पर राइट हैंड साइड लेंगे, ठीक है, राइट हैंड साइड लेंगे तो ये वाला और ये वाला, तो Q M N and M N S ये भी यहाँ पर इंटीरियर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे second angle Q M N and angle M N S. Okay, आई बात समझ में। तो अभी देखिए यहाँ पर हमें क्या पता चला, अगर यहाँ पर टू लाइंस है, उनकी एक इंटर, उनकी एक यहाँ पर ट्रांसवर्सल हो, तो यहाँ पर देखिए हाउ मेनी पेयर यहाँ पर बन जाते हैं इंटीरियर एंगल्स के, यहाँ पर टोटल फोर टू पेयर्स बन जाते हैं। यहाँ पर टोटल एंगल्स कितने यहाँ पर total one two three four, four angles यहाँ पर आते हैं, ठीक है, आई बात समझ में। तो अभी हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अल्टरनेट एंगल्स। अल्टरनेट मतलब देखिए अगर मैंने यहाँ पर एक पॉइंट ड्रॉ किया तो इसका अल्टरनेट क्या हो जाता है, इस साइड पे आ जाता है। ओके, इसका अल्टरनेट यहाँ पर आ जाता है। वैसे यहाँ पर अल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं, ठीक है, वो अभी हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसकी डेफिनेशन क्या कहती है, pairs of angles which are on the opposite sides of a transversal and their arms on the transversal show opposite direction is called a pair of alternate angles. Okay, तो यहाँ पर देखिए ये जो डायग्राम है, there are two pairs of interior alternate angles and two pairs of exterior alternate angle. Okay, alternate angles के यहाँ पर टू टाइप्स पड़ते हैं। फर्स्ट टाइप आ जाता है यहाँ पर interior alternate angle and second आ जाता है यहाँ पर एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल। ओके, तो अल्टरनेट एंगल होता क्या है वो पहले हम जान लेते हैं, ठीक है। अल्टरनेट मतलब अगर मैंने यहाँ पर ये एंगल ले लिया तो इसका अल्टरनेट कौन सा हो जाता है, देखिए एंगल ए एम पी, ये जो हमारा एंगल है एंगल ए एम पी, इसका एंगल बन जाता है यस टी एन एस, मतलब इसका अल्टरनेट इसके दूसरे साइड पे देखिए ये वाला आ जाएगा, तो इसका ये एंगल यहाँ पर अल्टरनेट बन जाता है, ठीक है, आई बात समझ में। तो यहाँ पर टू टाइप्स है, इंटीरियर एंड एक्सटीरियर। ओके, तो यहाँ पर देखिए इंटीरियर का यहाँ पर देखिए कौन सा यहाँ पर अल्टरनेट हो जाएगा। सो इंटीरियर का हमें क्या पता है, इनसाइड। ओके, इनसाइड। अभी ये डेफिनेशन के यहाँ पर तरीके से हम चले जाए तो यहाँ पर देखिए पेयर्स ऑफ एंगल्स, पेयर है ये एंगल की, which are on the opposite side, मतलब दूसरे साइड पे होनी चाहिए ऑफ अ ट्रांसवर्सल, मतलब ये एक एंगल यहाँ पर इस साइड पे आए तो सेकेंड एंगल ट्रांसवर्सल के सेकेंड साइड पे आएगा, एंड देयर आर्म्स, एंड उनके arms on the transversal show opposite direction, मतलब इसकी अगर यहाँ पर आर्म इस साइड पे दिखाए तो ये जो यहाँ पर इसकी डायरेक्शन यहाँ पर इस साइड पे शो करनी चाहिए। ओके, एक तो ये दोनों एंगल के आर्म कौन सी होगी यहाँ पर ट्रांसवर्सली इनकी आर्म हो जाएगी, मतलब आर्म का मतलब उन, उनका हाथ, आर्म, ठीक है, आर्म जो है यहाँ पर उसके क्या हो गए यहाँ पर इसके हैंड हो गए। तो एंगल आपको पता है ये दो एंगल अगर हम यहाँ पर देखें इसके टू हैंड्स होते हैं यहाँ पर, ये फर्स्ट हैंड और ये सेकंड, मतलब इसे आर्म भी कहते हैं ए आर एम। ओके, तो डेफिनेशन क्या कहते हैं, देखिए इसकी जो ट्रांसवर्सल तो पहली एक आर्म हो जाएगी और ये जो फर्स्ट एंगल है यहाँ पर ट्रांसवर्सल के एक साइड पे, सेकंड यहाँ पर दूसरे साइड पे होना चाहिए, एंड उनका जो आर्म है ये एक यहाँ पर हो जाए तो इसके जो अब दूसरी का जो एंगल है उसका जो आर्म है यहाँ पर अपोजिट, मतलब इसका अपोजिट कौन सी आ जाता है पर ये वाली अपोजिट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए first interior alternate angle, interior मतलब इनसाइड, ये जो, ये जो इनसाइड बॉक्स है यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया ये इनसाइड हो गया, आउटसाइड मतलब ये बाहर वाला एरिया, ठीक है। तो ये जो टू लाइन है इनके बीच वाला जो भी एरिया था ये इसे इंटरनल, इंटरनल कहेंगे और यहाँ पर जो बाहर आता है उसे हम एक्सटर्नल कहेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट डेफिनेशन के हिसाब से देखिए interior, interior alternate angles, angle P M N, okay, ये एंगल, तो इसका अपोजिट डायरेक्शन कौन सी, ये वाली, ठीक है, ये वाला यहाँ पर एंगल आ गया तो इसके अपोजिट ये वाली बन गई। और इससे अल्टरनेट किसे कहेंगे, इसकी जो डायरेक्शन मतलब ये वाली होनी चाहिए, मतलब इसका अल्टरनेट एंगल आ गया ये वाला, ठीक है। अभी ये वाला हम क्यों नहीं लेंगे, इसकी भी तो यहाँ पर डायरेक्शन अपोजिट, बट हमें इंटीरियर चाहिए, इंटरनल वाला चाहिए। आई बात समझ में, ये इंटरनल यहाँ पर अल्टरनेट हो गया, ओके। तो angle P M N is alternate to angle M N S, okay. तो यहाँ पर हम लिखते हैं interior alternate angles, angles at the inner side of lines, मतलब ये जो लाइन है इनके इनर साइड में, मतलब पहले पेयर लिखेंगे angle P M N and angle M N S. Similarly देखिए यहाँ पर और कौन सी यहाँ पर बन जाती है, अगर मैंने यहाँ पर ये वाला एंगल लिया, ठीक है, तो इसका अपोजिट साइड कौन सी, ट्रांसवर्सल की ये वाली, की बिकॉज ट्रांसवर्सल की हमने यहाँ पर एक साइड ली, मतलब लेफ्ट हैंड साइड ली, तो इसकी दूसरी साइड यहाँ पर राइट हैंड साइड बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए ये पहला एंगल यहाँ पर बन गया, तो इसका अल्टरनेट कौन सा हो जाएगा यहाँ पर अपोजिट साइड का, दूसरे साइड की तरफ, और इसकी जो आर्म है इसके अपोजिट मतलब ये वाली, ठीक है, यहाँ पर अपोजिट मतलब ये वाली, तो इसका अल्टरनेट तो ये नहीं हो जाएगा, ठीक है, तो इसका अल्टरनेट हो जाता है ये वाला आर एन एम, इसका alternate angle interior angle Q M N, ये वाला, ठीक है, आई बात समझ में, तो इसके अपोजिट ये वाली डायरेक्शन यहाँ पर बन गई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको लग रहा होगा तो यहाँ पर ये आर एन एम है, इसका ये अल्टरनेट एंगल क्यों नहीं हो रहा है M N S, because angle M N R का M N S this is the linear angle, okay, एक ही लाइन पे ये दोनों एंगल आते हैं, इसे हम लीनियर एंगल कहते हैं। अपोजिट एंगल किसे कहेंगे, इसका अपोजिट एंगल कौन सा है, ये वाला opposite angle, we already learn that ये अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, सेम ही होते हैं, ठीक है। सो हमने फर्स्ट पेयर तो यहाँ पर लिख ली, तो सेकंड पेयर लिखते हैं angle R N M and angle Q M N. So second pair interior alternate angle की angle M N R and angle Q M N. Okay, अभी लिखेंगे exterior alternate angles. Okay, exterior मतलब बाहर वाली side. Okay, angles at the outer side of lines, मतलब देखिए अगर मैंने यहाँ पर एक्सटीरियर मतलब ये वाला एंगल लिया तो इसका अल्टरनेट देखिए कौन सा हो जाएगा, इसका अल्टरनेट तो ये जो इसकी साइड ये वाली तो ट्रांसवर्सल की दूसरी साइड की तरफ और इसके अपोजिट मतलब ये वाली अपोजिट डायरेक्शन, मतलब इसका देखिए कौन सा यहाँ पर अल्टर एक्सटीरियर कौन सा यहाँ पर हो जाएगा, ये वाला। तो ये angle A M P is alternate to angle S N T. Therefore हम इसे फर्स्ट पेयर लिखेंगे angle A M P and angle S N T लिखे या तो टी एन एस लिखे, कोई बात नहीं, यहाँ पर S N T, okay, S N T. Second pair लिखेंगे, अगर मैंने यहाँ पर ये एंगल चूज किया, ओके, ये वाला सेकेंड के लिए मैंने यहाँ पर ये वाला ले लिया, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन मतलब ये वाली डायरेक्शन ट्रांसवर्सल की इस साइड पे और इसके अपोजिट डायरेक्शन मतलब ये जो एम क्यू है इसके अपोजिट देखिए कौन सी यहाँ पर एन आर है, तो ये वाला इसका ये एक्सटीरियर एंगल यहाँ पर बन जाएगा alternate. So angle A M Q and angle T N R या तो आर एन टी भी आप लिख सकते हो, कोई बात नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आने वाले स्टैंडर्ड में हम यहाँ पर प्रूव भी करने वाले हैं, ठीक है, ये अल्टरनेट एंगल, ये इंटीरियर एक्सटर्नल एंगल, इसकी प्रॉपर्टी भी हम यहाँ पर आने वाले स्टैंडर्ड में लर्न करने वाले हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने टू लाइंस पैरेलल ड्रॉ की है, यहाँ पर इसकी ये ट्रांसवर्सल है, अगर हम यहाँ पर इसे कहें, इसे हम कहेंगे A B C and D, okay, ये लाइन यहाँ पर हम लिखते हैं इसका नेम, ओके, ये है यहाँ पर P and Q, okay, P and Q, और ये इंटरसेक्ट होती है दिस टू पॉइंट्स पे, इसे हम कहेंगे एस एंड टी। तो यहाँ पर हमें सभी जो एंगल्स हमने देखा, अभी करस्पॉन्डिंग एंगल्स देखा, देन आफ्टर दैट हमने देखा अल्टरनेट एंगल देखा, ओके, अल्टरनेट पे उससे पहले हमने क्या देखा था, यस इंटीरियर एंगल्स देखे, देन उसके बाद interior alternate angle and exterior alternate angle. तो ये सभी हम यहाँ पर इस जो क्वेश्चन है इसका हम यहाँ पर सभी एंगल्स लिखने वाले। तो फर्स्ट हम लिखेंगे करस्पॉन्डिंग एंगल्स। देखिए यहाँ पर कौन कौन से करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स देखिए कौन सा हो जाएगा यहाँ पर पी एस ए का। पहले हम लिखेंगे करस्पॉन्डिंग एंगल्स, क्योंकि हमें ऑलरेडी देखा है करस्पॉन्डिंग एंगल्स के कितने यहाँ पर पेयर्स होते हैं, यहाँ पर फोर पेयर्स आने वाले हैं, ठीक है, because these are the two lines parallel और ये उनकी ट्रांसवर्सल। अभी तक हमने देखा था ये जो टू लाइंस थे यहाँ पर हॉरिजॉन्टल थे, अभी यहाँ पर वर्टिकली पैरेलल आ रही है तो यहाँ पर कोई बात नहीं, तो ये उनकी ये पैरेलल लाइन और ये उनके ट्रांसवर्सल, ठीक है। तो एंगल पी एस ए, ये एंगल को कौन सा करस्पॉन्डिंग एंगल है, yes correct, angle S T C, ये इसका हो जाएगा करस्पॉन्डिंग एंगल। सो हम यहाँ पर लिखेंगे first pair angle P S A and angle S T C. Second pair लिखेंगे, देखिए सेकेंड पेयर क्या हो जाएगी यहाँ पर, इसी डायरेक्शन के ऊपर क्यू टी सी, हम लिखते हैं एंगल क्यू टी सी, ये वाला एंगल किससे करस्पॉन्डिंग हो जाएगा, क्यू टी सी मतलब ये T S A and angle T S A. आई बात समझ में? तो थर्ड हम यहाँ पर लिखते हैं थर्ड पेयर, अभी ट्रांसवर्सल के अनदर साइड पे, तो ये वाला एंगल किससे करस्पॉन्डिंग है, इससे करस्पॉन्डिंग है, ठीक है, मतलब P S B angle P S B and angle S T D. Third pair, अभी फोर्थ पेयर लिखनी है, ठीक है, फोर्थ पेयर। सो हम लेंगे ये वाली और ये वाली, ये दो, ये हम यहाँ पर पेयर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर angle B S T and angle D T Q यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो ये हो गए four pairs of corresponding angles. तो अभी हम देखेंगे इंटीरियर एंगल्स, ओके। देखिए इंटीरियर मतलब इनसाइड वाला, अभी देखिए ये जो टू लाइन्स है इनकी इनसाइड साइड कौन सी हो जाएगी, ये वाली, ठीक है, आई बात समझ में। तो इनके इंटीरियर एंगल्स देखिए कौन से हो जाएंगे, एंगल बी एस टी, ये फर्स्ट किससे यहाँ पर इंटीरियर हो जाएगा, देखिए D T C, these are the two pairs of interior angles. यहाँ पर फर्स्ट लिखेंगे angle B S T and angle D T S. Second देखिए पेयर कौन सी हो जाएगी यहाँ पर, ये वाली और ये वाली, मतलब एंगल एस एंड टी। यहाँ पर लिखेंगे angle A S T and angle S T C लिखे या तो सी टी एस भी आप लिख सकते हो, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर एंगल सी टी एस भी लिखा तो कोई भी बात नहीं, तो यहाँ पर सेम ही एंगल हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लिखते हैं इंटीरियर अल्टरनेट एंगल्स, ओके। इसके हमें लिखने हैं अभी इंटीरियर अल्टरनेट एंगल्स। देखिए कौन कौन से यहाँ पर हो जाएगी इंटीरियर अल्टरनेट, यस। तो ये अगर मैंने यहाँ पर इंटीरियर लेना है, अभी ये किससे होगा अल्टरनेट, इससे, और ये किससे होगा, इससे, because interior alternate angles की डेफिनेशन क्या है, इसका अगर मैं यहाँ पर एंगल लिया तो इसकी जो डायरेक्शन ये अपोजिट होनी चाहिए, तो यहाँ पर ये अपोजिट हो गई और ये इंटीरियर होना चाहिए एंगल, तो इसका मतलब फर्स्ट पेयर होगी angle A S T and angle कौन सा, S T D, angle S T D या तो डी टी एस भी आप लिखे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। सेकेंड एंगल देखिए कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, सेकेंड यहाँ पर अगर मैंने यहाँ पर ये लिया तो इसका अल्टरनेटिव हो जाएगा ये वाला, मतलब angle C T S and angle B S T, B S T, okay. So now we write एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल यहाँ पर एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल कौन से है? देखिए यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल कौन कौन से है? मतलब ये बाहर वाले, ये बाहर वाले एंगल। तो यहाँ पर देखिए इसका अल्टरनेट कौन सा है? यहाँ पर अगर मैंने बी एस पी लिया तो इसका अल्टरनेट कौन सा हो जाएगा? Yes correct, Q T C, ये हो जाएगा उसका अल्टरनेट, बिकॉज एस बी की डायरेक्शन इस साइड पे है तो हमें क्या करना है? अपोजिट डायरेक्शन ट्रांसवर्सल के अनदर साइड पे अपोजिट डायरेक्शन मतलब ये वाला हो गया, ठीक है। और यहाँ पर एक्सटीरियर चाहिए मतलब ये एक्सटीरियर आ गया, तो ये इससे यहाँ पर अल्टरनेट है। सो एंगल फर्स्ट हम लिखेंगे pair angle B S P and angle कौन सा यहाँ पर Q T C, Q T C. Second pair लिखेंगे, देखिए एंगल ये वाला किससे अल्टरनेट है? इससे। Therefore angle P S A and angle D T Q. आई बात समझ में? तो आपको ये यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है इसकी, ज़्यादातर आप कर प्रैक्टिस करते हो आपको ये इजीली यहाँ पर कौन से करस्पॉन्डिंग एंगल से, कौन से इंटीरियर एंगल से, कौन से इंटीरियर अल्टरनेट एंगल से, कौन से एक्सटीरियर अल्टरनेट एंगल से यहाँ पर इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। आई थिंक आपको सभी जो पॉइंट है अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर ही आपका ये जो लेक्चर नंबर वन है यहाँ पर ही एंड हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो पार्ट है हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.